Alright guys, तो apple news टाइम जहां पे जो भी apple के related leaks, rumors, news, information जो कुछ भी निकल के आता है मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूं। लेकिन गाइस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बताना चाहूंगा दैट आप में से मोर देन 80% एंड अबव लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो यार वीडियोस को देखते हो तो सब्सक्राइब कर लो एंड जो बेल वाला आइकन है उसको प्रेस कर दोगे तो उससे तो अच्छी कोई बात नहीं। एनीवेज गाइस स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को। एंड सबसे पहले यहाँ पे news काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है जहाँ पे गाइस apple का सबसे पहला कंप्यूटर जिसका नाम है Apple वन, वो ऑक्शन पे सोल्ड हुआ है 400,000 यूएस डॉलर्स में। एंड ये जो कंप्यूटर है गाइस वो बनाया था Steve Jobs and Steve Wozniak ने मिलकर। ये apple का सबसे पहला कंप्यूटर था जो कि बना था 1976 में। एंड मोस्ट रिसेंटली यूएस में एक ऑक्शन हुआ था जहां पे 400,000 डॉलर्स में इसको किसी ने परचेज किया। अभी फिलहाल ऐसा बताया जा रहा है दैट ये जो कंप्यूटर है गाइस वो वर्किंग कंडीशन में नहीं है, नॉन फंक्शनल कंप्यूटर है, लेकिन फिर भी एक एंटिक चीज़ हो जाती है because 1976 में ये डेवलप हुआ था। तो जिसने भी अभी 400,000 डॉलर्स में इसको परचेस किया है, फ्यूचर में इसका जो वैल्यू है वो और भी ज़्यादा अप्रिशिएट हो सकता है। एंड जब कभी भी गाइस ऐसी कोई news मैं शेयर करता हूँ, काफ़ी सारे लोग कंफ्यूज होते हैं दैट लोग जो है वो इतने पुराने पुराने कंप्यूटर्स 1976 में बनाया हुआ कंप्यूटर है या तो इतने ज़्यादा पुराने जो डिवाइसेस है उनको इतने महंगे प्राइस पे परचेस क्यों करते हैं, because ये जो आइटम्स है गाइस इनका जो वैल्यू है वो फ्यूचर में और भी अप्रिशिएट होता है। मतलब 400,000 डॉलर्स का जो ये कंप्यूटर जिस किसी ने भी अभी फिलहाल परचेस किया होगा वो काफ़ी ज़्यादा सोच समझ के परचेस किया होगा, या तो apple के सबसे बड़े फ़ैन होंगे या तो ऐसे कोई इन्वेस्टर होंगे जिनको पता होगा that next twenty years या तो नेक्स्ट फोर्टी ईयर्स में इसका जो वैल्यू है वो कितना हो सकता है। तो यहाँ पे गाइस ऐसी जो चीज़ है वो लोग इन्वेस्टमेंट के तौर पे भी परचेस करते हैं। ऑलराइट गाइस, तो आते हैं आज की हमारी अगली इन्फॉर्मेशन के ऊपर। यहाँ पे ये इन्फॉर्मेशन भी काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। यहाँ पे गाइस न्यूयॉर्क टाइम्स के एक रिपोर्टर ने टिम कुक को मोस्ट रिसेंटली कॉन्फ्रेंस में पूछा होगा दैट क्या आप क्रिप्टो करेंसीज को ओन करते हो, तो यहाँ पे टिम कुक ने गाइस रिप्लाई किया था that yes, उनका काफी ज्यादा एक डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो है और उनके पोर्टफोलियो को और भी ज्यादा डाइवर्सिफाई करने के लिए खुद भी क्रिप्टो करेंसीज को ओन करते हैं एंड ऑल्सो apple ऐसा कंपनी भी क्रिप्टो करेंसीज के ऊपर काम कर रहा है। मतलब यहाँ पे टिम कुक ने ये नहीं बताया that apple खुद का क्रिप्टो करेंसी डेवलप कर रहा है या तो कोई wallet sort of feature develop कर रहा है या तो फ्यूचर में apple जो है वो क्रिप्टो करेंसी के जरिए अपने प्रोडक्ट्स को सेल करेगा। यहाँ पे जस्ट टिम कुक ने इतना बताया दैट वो काफी टाइम से इस टॉपिक के ऊपर रिसर्च कर रहे हैं and also Apple is looking at crypto market. मतलब गाइस ये पॉसिबिलिटीज है that apple जो है वो अपने प्रोडक्ट्स को क्रिप्टो करेंसीज के थ्रू सेल करना स्टार्ट कर सकता है, या तो मे बी apple का जो वॉलेट का एप्लीकेशन है उसमें कोई सॉर्ट ऑफ apple जो है वो इंटीग्रेशन प्रोवाइड कर सकता है क्रिप्टो करेंसीज का, या तो फ्यूचर में ऐसा भी एक पोटेंशियल हो सकता है जहां पे apple खुद का भी एक क्रिप्टो करेंसी या तो खुद का भी एक टोकन डेवलप कर सकता है जिसके जरिए से आप लोग जो apple के प्रोडक्ट्स को परचेस कर सको। लेकिन गाइस यहाँ पे टिम कुक ने फर्मली बताया that apple के ऐसे कोई भी इमीडिएट प्लान्स नहीं है क्रिप्टो वॉलेट के या तो क्रिप्टो करेंसीज के या तो क्रिप्टो के रिलेटेड कोई भी चीज को इमीडिएट लॉन्च करने के ऐसे कोई भी अभी फिलहाल apple के प्लान्स नहीं है। ऑल्सो गाइस टिम कुक ने बताया दैट वो क्रिप्टो करेंसीज ओन करते हैं, इसका मतलब ऐसा नहीं है दैट वो एक फाइनेंशियल एडवाइस दे रहे किसी और को या तो दूसरों को वो फाइनेंशियल एडवाइस दे रहे। उन्होंने बताया बस उनके पोर्टफोलियो को थोड़ा और डाइवर्सिफाई करने के लिए क्रिप्टो करेंसीज को ओन करते हैं, लेकिन ये कोई भी सॉर्ट ऑफ फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है दैट टिम कुक ओन करते हैं, मतलब आप लोगों को भी जाके क्रिप्टो करेंसीज को परचेज करना चाहिए। ऑलराइट गाइस, तो आते हैं आज की हमारी अगली इन्फॉर्मेशन के ऊपर। यहाँ पे ये जो इन्फॉर्मेशन है iPhone 13 सीरीज के बारे में और iPhone 13 सीरीज के उन यूजर्स के लिए गुड न्यूज हो सकती है जो कि अपने फोन को काफी ज्यादा एक्सीडेंटली मतलब तोड़-फोड़ करते रहते हैं। कुछ यूजर्स को स्क्रीन प्रोटेक्टर्स यूज करना पसंद नहीं होता, कुछ यूजर्स को केसेस यूज करना पसंद नहीं होता, लेकिन उनके जो फोन है वो गिरते रहते हैं, टूटते रहते हैं, तोड़-फोड़ करते रहते हैं अपने फोन को। तो यहाँ पे गाइस apple ने जब iPhone 13 सीरीज को लॉन्च किया था तब वहां पे एक सॉफ्टवेयर में लिमिटेशन लाया था दैट अगर आप बाहर से कहीं अपनी स्क्रीन को रिप्लेस करवाते हो तो फेस आईडी काम करना बंद हो जाएगा। प्लस गाइस अगर आप लोग बाहर से स्क्रीन वगैरह को रिप्लेस करवाते हो एंड जहां से रिप्लेस करवाते हो वो अगर आपके फ़ोन के अंदर ओरिजिनल स्क्रीन भी लगाते हैं उसके बाद भी आपको वहां पे डिस्प्ले का एक वार्निंग शो होता है और फेस आईडी वगैरह काम नहीं करता। लेकिन गाइस यहाँ पे apple एक बैक स्टेप ले रहा है और ये जो लिमिटेशन है apple सॉफ्टवेयर के थ्रू निकालने वाला है। एनीवेज गाइस ये जो सॉफ्टवेयर अपडेट है फिलहाल apple अभी उसके ऊपर काम कर रहा है, लेकिन ये सॉफ्टवेयर अपडेट कब पुश करने वाला है apple उसके बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है। फिलहाल तो यहाँ पे ये इंफॉर्मेशन है apple जस्ट ऐसे कोई सॉफ्टवेयर अपडेट के ऊपर काम तो कर रहा है जहाँ पे ये सारे जो लिमिटेशन है apple सॉफ्टवेयर की मदद से निकालने वाला है। ऑलराइट गाइस, गुड न्यूज के बारे में तो बात कर ली, लेकिन यहाँ पे एक छोटी सी बैड न्यूज भी है। iPhone 13 सीरीज जिन लोगों को नया परचेज करना है दैट iPhone 13 सीरीज का स्टॉक अभी भी काफी ज्यादा लिमिटेड है। यहाँ पे काफी सारे सिटीज में india में ऑलरेडी iPhone 13 सीरीज का स्टॉक आ चुका है, लेकिन ये जो स्टॉक है वो सोल्ड आउट होने के बाद में भी आगे का जो स्टॉक है वो फेब्रुअरी तक लिमिटेड हो सकता है। मतलब काफी ज्यादा कम स्टॉक india के अंदर आ सकता है बिकॉज apple को Supply Constraints काफी ज्यादा आ रहे हैं। यहाँ पे गाइस लेटेस्ट रिपोर्ट्स के हिसाब से टीएसएमसी जो कि apple का सबसे बड़ा चिपसेट मैन्युफैक्चरर या तो सबसे बड़ा क्या मतलब apple का one and only chipset manufacturer है, उसको प्रॉब्लम्स आ रहे हैं आईसी कंपोनेंट्स को सोर्स करने में। तो यहाँ पे गए Supply Constraints apple को बहुत ज़्यादा आ रहे हैं और नई रिपोर्ट के हिसाब से नेक्स्ट ईयर जनवरी तक या तो नेक्स्ट ईयर में भी फरवरी मार्च तक जो Supply Constraints है वो रह सकते हैं। और यहाँ पे गए Supply Constraints को थोड़ा बहुत ईजी करने के लिए apple जो आईपैड के प्रोडक्शन को 50% कट कर रहा है और वो जो प्रोडक्शन लाइनअप है, वो जो प्रोडक्शन लाइन है उसको डेडिकेट कर रहा है नए iPhone 13 सीरीज पे। लेकिन उसके बावजूद भी apple को काफी ज्यादा स्टॉक के इश्यूज फेस करने पड़ रहे हैं। यहाँ पे गाइस टिम कुक ने खुद ने भी एक स्टेटमेंट प्रोवाइड किया है दैट Supply Constraints की वजह से, स्टॉक के इश्यूज की वजह से apple को सिक्स बिलियन डॉलर्स का यहाँ पे नुकसान हुआ है क्वार्टर फोर में। तो गाइस अगर आप लोग iPhone 13 सीरीज को परचेस करना है कहीं पे अगर स्टॉक अवेलेबल है तो परचेस कर लेना चाहिए बिकॉज आगे जाके शॉर्टेजेस और भी ज्यादा हो सकती है यहाँ पे। एनीवेज गाइस ये था हमारा आज का छोटा सा apple news का वीडियो। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को पसंद आया। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। अगर आप लोग चैनल पर नए हो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करना।